आज की कहानी हम यह देखेंगे कि हमारे जीवन में जो भी दुख है उसके जिम्मेदार कौन है हम खुद है ना कि भगवान हम भगवान पर उंगले उठाते हैं कि भगवान ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ वैसा क्यों हुआ तो इस कहानी के माध्यम से हम यह समझेंगे तो आईए कहाने शुरू करती हूँ एक महीला रोज मंदिर जाती थी एक दिन उस महीला ने पुजारी से कहा मैं आगे से मंदिर नहीं आया करूंगी इस पर पुजारी ने पूछा क्यों तब महीला बोली मैं देखती हूँ लोग मंदिर परिसर में अपने फोन से अपने व्यापार की बाते करते हैं फिर कहा सही है तुमारा निर्ने बिल्कुल सही है अच्छा अंति निर्ने लेने से बहले क्या आप मेरे कहने से कुछ कर सकती है तो महिला बोली हाँ आप बताईए क्या करना है पुजारी ने कहा एक गिलास पानी भर लीजे और दो बार मंदिर परिसर के अंदर परिक्रमा लगाईए शर्त यह है कि गिलास का पानी गिरना नहीं चाहिए तो महिला तुरंत बोली हाँ मैं ऐसा खर सकती हूं फिर थोड़ी ही देर में उस महिला ने ऐसा ही कर दिखाया उसके बाद मंदिर के पुजारी ने महिला से तीन सवाल पुछे क्या आपने किसी को फोन पर बात करते देखा दूसरा सवाल किया क्या आपने किसी को मंदिर में गपशप करते देखा और फिर तीसरा सवाल किया क्या किसी को पाखंड करते देखा तो वह महिला बोली नहीं मैंने तो कुछ भी नहीं देखा फिर पुजारी बोले जब आप अरीक्रमा लगा रही थी तो आपका पूरा ध्यान गिलास पर था कि इसमें से पानी न गिर जाए इसलिए तब आपको कुछ नहीं दिखाई दिया अब जब भी आप मंदीर आएं तो अपना ध्यान सिर्फ उस परंपिता परमात्मा में ही लगा कर गें फिर आपको कभी कुछ गलत नहीं दिखाई देंगा सिर्फ भगवान ही सर्वत्र दिखाई देंगे तो इस बात के बाद बुजारी ने कहा जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूरत देखी दिन तैसी हमारे जीवन में दुखों के जिम्मेदार हम खुद है ना की भगवान ना ही ग्रहन अक्षेत्र और ना ही भाग्या ना कोई रिष्टेदार ना पडोसी ना कोई सरकार इस हर दुख के जिम्मेदार हम खुद सुए हैं अगर हमारे सिर में दर्द होता है तो हमेशा हमारे दिमाग में फालतू विचार चलते हैं जिसके परिणाम हमको सिर दर्द जिलना पड़ते हैं अगर पेट दर्द है तो वह हमारे गलत खाने का परिणाम है और अगर हमारे उपर किसी का करजा है तो वह हमारी जरूरत से ज़्यादा खर्चे की कारण हमारे उपर करजाते हैं अगर हमारा शेरीर दुर्बल है या मोटा है या बिमार है तो यह सब गलत जीवन शैली का परिणाम है अगर हमारे उपर कोट केस चुल रहा है तो वह हमारे अंकार का परिणाम है और अगर हमारे घर में फालतु वाद विवाद होते हैं तो वह यह दर्शा आते हैं कि हम ज्यादा और व्यर्थक की बाते बोलते हैं जिस कारण फालतु विवाद होते रहते हैं इन कारणों के अलावा और कई सेकड़ों कारण है जिस वजह से हम भगवान को दोश देते रहते हैं पर ऐसा नहीं है हम सब इन कष्टों के पर बारी किसी विचार करेंगे तो हम पाएंगे कि इन सब के जिम्मेदार कहीं न कहीं हम में हैं तो आप सब को समझ में आया होंगा कि किस तरह हम दुख जेलते हैं और भगवान पर दोश देते हैं इस तरह वह मैला भी समझ गई और रोज की तरह मंदिर आने लगी और उस पुजारी को प्रणाम करती रही उमिद करती हूँ यह कानी आपको भी पसंद आई होंगे जिससे आप कमेंट भी करेंगे, शियर भी करेंगे, लाइक भी करेंगे और फाइनली सब्सक्राइब भी कर लेंगे जिस तरह से हमको आगे भी इस तरह की नही नही कहानिया मिलती रहे सतनाम वाई गुरुजी